Welcome to the business studies class. In the previous video we discussed about retail trade and its features. Today let us discuss about the services provided by the retailers और utilities of retailer. तो रिटेलर क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर, करवाते हैं? तो रिटेलर Wholesaler और कंज्यूमर के बीच में लिंक का काम करते हैं। तो रिटेलर अपनी सर्विसेज किसको प्रोवाइड करवाते हैं? Wholesalers को और कंज्यूमर को। तो first of all let us discuss services of retailers towards wholesalers. First is to provide necessary information. अब जो रिटेलर होता है वो कैसे Wholesaler की हेल्प करता है? रिटेलर कंज्यूमर्स के डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, क्योंकि डेली जो कंज्यूमर होता है प्रोडक्ट किससे खरीदता है? रिटेलर से खरीदता है। इसलिए रिटेलर को कंज्यूमर की क्या टेस्ट, कंज्यूमर का क्या टेस्ट है, क्या लाइकिंग डिसलाइकिंग है, कैसा प्रोडक्ट वो लाइक करता है, क्या उसकी पेइंग कैपेसिटी है, कितना प्राइस वो पे कर सकता है, अफोर्ड कर सकता है, इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन नॉलेज उसके पास होती है। और ये इन्फॉर्मेशन वो Wholesaler को देता है ताकि Wholesaler ऐसा ही प्रोडक्ट खरीदे, ऐसे ही गुड्स खरीदे जिन्हें कंज्यूमर लाइक करता है, जिनकी कंज्यूमर डिमांड करता है। अदरवाइज अगर Wholesaler ऐसा प्रोडक्ट परचेज करके स्टॉक कर लेता है जिनकी डिमांड ही नहीं है मार्केट में, कंज्यूमर जिन्हें क्या नहीं करता, लाइक he नहीं करता, या ऐसा प्रोडक्ट कर लेता है जिसका स्टोर कर लेता है जिसकी प्राइजेस बहुत ज़्यादा हाई है, कंज्यूमर उसे ज़्यादा प्राइस होने की वजह से अफोर्ड नहीं कर पाता, तो उसकी मनी उन गुड्स में ब्लॉक होकर रह जाएगी। तो रिटेलर Wholesaler की यहाँ हेल्प करता है उसे ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा कर कि कंज्यूमर किस तरह का प्रोडक्ट लाइक करता है, क्या उसका टेस्ट है और क्या उसकी पेइंग कैपेसिटी है, क्या प्राइस वो अफोर्ड कर सकता है, ताकि Wholesaler ऐसे ही प्रोडक्ट खरीदे और उसकी जो मनी है वो यूजलेस थिंग्स में ब्लॉक होकर ना रह जाए। Next is to create demand. Retailer क्या करता है, जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है और नए प्रोडक्ट की डिमांड क्रिएट करता है। कैसे? वो कंज्यूमर्स को प्रोडक्ट की क्या मेन फीचर्स हैं, मेरिट्स हैं, उन्हें कैसे यूज़ किया जाता है, उनके डिफरेंट यूजेस क्या है, इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन देता है।
जिससे कंज्यूमर सेटिस्फाइड होता है प्रोडक्ट के बारे में और वो उसे बार बार खरीदना चाहता है। और जब consumer will purchase it again and again तो डिमांड will increase. तो like this retailer creates the demand, और जिसका बेनिफिट Wholesaler को भी मिलता है, क्योंकि जब कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को रिटेलर से डिमांड करेगा तो उसी तरह का प्रोडक्ट रिटेलर Wholesaler से खरीदेगा, तो Wholesaler को भी बेनिफिट मिलेगा, Wholesaler के भी प्रोडक्ट क्या हो रहा है, सेल हो रहा है जल्दी से, उसे भी बेनिफिट मिल रहा है। तो like this retailer helps wholesaler. Next is local advertisement. जैसा कि हमने किया था सर्विसेज ऑफ Wholesaler के केस में कि Wholesaler ही क्या करता है, मोस्टली एडवर्टीजमेंट का एक्सपेंस उठाता है, बट रिटेलर भी लोकल एडवर्टीजमेंट में उसकी हेल्प कर सकता है। कैसे कर सकता है? क्योंकि जो रिटेलर होता है वो कंज्यूमर के डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, तो वो रिटेलर को प्रोडक्ट के बारे में, डिफरेंट प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है। जब उन्हें पर्सनली वो मिलता है, उसे मिलकर क्या करता है, प्रोडक्ट के बारे में, डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है। तो वो भी तो क्या है, एक तरह की एडवर्टीजमेंट ही है, लोकल एडवर्टीजमेंट ही है, जिसे उसमें कोई उसे ज़्यादा क्या नहीं करनी, कोई एडिशनल उसे एफर्ट भी नहीं करने हैं, लेबर भी नहीं करनी है रिटेलर को, और इससे क्या हो जाएगी, Wholesaler की हेल्प भी हो जाएगी एडवर्टीजमेंट करने में। तो इस तरह से रिटेलर Wholesaler की लोकल लेवल पर एडवर्टीजमेंट करने में हेल्प करता है। Next is help in distribution. जो Wholesaler होते हैं उनकी जो शॉप होती है किसी स्पेशल प्लेस पर होती है और वो प्लेस किसी डिस्टेंट प्लेसेस पर होते हैं जहाँ कंज्यूमर नहीं पहुँच पाते। बट जो रिटेल शॉप होती है वो तो आसपास हर जगह होती है। आप भी देखते हो आसपास आपके हर जगह शॉप्स होती हैं जहाँ पर आप अपनी डेली रूटीन के प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं जो आपको चाहिए। तो रिटेलर क्या करता है, डिस्टेंट प्लेसेस पर से प्रोडक्ट को ऐसे प्लेसेस पर अवेलेबल कराता है जहाँ कंज्यूमर इजीली पहुँच सके। और Wholesaler की जो डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम है कि प्रोडक्ट कंज्यूमर तक कैसे पहुँचे, उसमें हेल्प करता है। क्योंकि रिटेलर ना हो तो Wholesaler को क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्ट कंज्यूमर को सेल करना पड़ेगा। तो जिस जो Wholesaler के लिए क्या है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इस तरह से रिटेलर Wholesaler को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता है प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करके। Next is No need to meet consumers. अब Wholesaler को जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी होती है कंज्यूमर्स से रिलेटेड, उसके लिए उसे कंज्यूमर से डायरेक्टली मिलने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन वो किसके थ्रू कलेक्ट कर लेता है, रिटेलर्स के थ्रू। क्योंकि रिटेलर क्या होता है, कंज्यूमर के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है, तो वो सब इन्फॉर्मेशन कंज्यूमर से कलेक्ट कर कर क्या कर देता है, Wholesaler को प्रोवाइड करता है। क्योंकि जो रिटेलर है वो क्या है, लिंक है Wholesaler और रिटेलर के बीच में। अगर रिटेलर ना हो तो ये सारी इन्फॉर्मेशन किसको कलेक्ट करनी पड़ेगी, Wholesaler को खुद कलेक्ट करनी पड़ेगी। सो, इस तरह से रिटेलर Wholesaler और कंज्यूमर के बीच में एक लिंक की तरह काम करके क्या करता है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है उसे रिमूव करने में हेल्प करता है। तो all these are the services of retailer towards wholesalers.